ताइगर श्राप को आक्टिंग बिल्कुल भी नहीं आती, वो सिर्फ एक्टिंग करते हैं और चल जाते हैं क्योंकि नेपोडिजम इसकी वजए है अर्जुन कपूर जिनको आक्टिंग बिलकुल भी नहीं आती, बड़ी बड़ी फिल्में मिल जाती, क्योंकि वे नेपोडिसम है मैं इस दर्थी के मिट्टी के एक कण के लिए भी मरने को तायार हूँ अनलिया पांडे, बिकॉज ओफ नेपोडिसम चल रही है, अगर आउटसाइडर होती ही, तो कोई उनको पूछता भी, कोई उनको फिल्मों में लेता भी वो दिन जब मुझे आक्टर बनना था, और अब मैं बन गई हूँ, तो मैं बहुत खुश हूँ वरूम दवन, क्योंकि डेविड दवन के बेटे हैं, इसलिए स्टार बन रहे हैं, बाकी किसी को तो मौका ही नहीं मिलता यही सब कुछ आप भी सोचते हैं, जब कभी भी फिल्म इंडस्ट्री में अपने बारे में सोचते हैं लेकिन क्या यह सच है, पूरी तरह सच है, कि नेपोडिजम के होने से ही फिल्म इंडस्ट्री में एंट्री मिल जाती है अगर सच है, तो पता लगाएंगे आज के फिल्मी फंडे में लेक्टिकल फिल्म स्कूल, मैं हूँ आपका अपना विरेंद्र अठौल और आप देख रहे हैं बॉल्लीवूड का गूगल जॉइंड फिल्म स्यूट्यूब चैनल नेपोडिजम एक ऐसा शब्द है जो बहुत सारे आउटसाइडर्स को, जो बहुत सारे कमाल के आर्टिस्ट को, क्रीटिव्स को, टेक्नीशन्स को बहुत ज़्यादा डराता है फिल्में दुनिया में करियर बनाने को लेकर जब तक चीटी हाथी की सून मैं घुसकर आतंक नहीं मचाते हैं तब तक उसको आउटसाइडर का ही फिर्टन मेंता है और यही मेरा मिशन है कि मैं आपके जो सारे डाउट्स हैं, फियर्स हैं उनको दूर कर पाऊं नेपोटिजम पे पहले भी मैंने वीडियो बनाये थे, उसमें कई लोगों को लगा कि मैं नेपोटिजम को बढ़ावा दे रहा हूँ, बिल्कुल नहीं बलकि मेरा काम यह है कि मैं नेपोटिजम के बारे में आपको सच बताउं, सच्चाई बताउं ताकि उस सच को समझते हुए, जानते हुए आप आके बढ़ें और कभी भी नाकाम्याब ना हूँ अधर सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म्स, न्यूज चैनल हमेशा यही बात करते रहते हैं कि नेपोटिजम की वैशे से आउक्साइडर को काम नहीं मरता लेकिं मैं आपके सामने हमेशे टू एक्जामपल देता हूँ तो अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो जरूर देखेगा बात करते हैं टाइगर श्राफ की जो कि बेटे हैं जैकी श्राफ के और जैकी श्राफ की सबसे ज़ाधा जोड़ी पसंद की जाती थी अनिल कपूर के साथ लेकिं जो अनिल कपूर के बेटे हर्श वरधन उंके बारे में जानते हैं उन्होंने कौन-कौन किसी फिल्मिं की क्या जैकी शिराव की बात बहुत जादा इंडस्री मानती है और अनल कपूर की बिल्कुल भी नहीं मानती है इसी तरह से अगर देखे तो चंगी पांडे और गोविंदा दोनों एक साथ में कमाल की जोड़ी की रूप में फेमस हुए थे लेकि चंगी पांडे की बेटी अनने पांडे चल रही है बलकि गोविंदा के बेटी टीना आउजा नहीं चल पा रही है क्या दोनों की पहचान इंडस्री में अलग-अलग है क्या दोनों का स्टार्डम कम है बलकि गोविंदा का तो स्टार्डम ज्यादा है उनको ज़्यादा लोग मानते हैं, उन्होंने ज़्यादा फिल्में की हैं, ज़्यादा काम किया है, ज़्यादा डिरेक्टर के साथ काम किया है, इसी तरह से डेविड दवन के बेटे वरुन दवन चल जाते हैं, और येस चोपड़ा के बेटे उधरी चोपड़ा नहीं चल प सुपर स्टार बन जा रहे हैं और वहीं पर उदय चोपड़ा शुरुवात की कुछ फिल्मों में आए बहुत कोशिश की लेकिन बिल्कुल भी नहीं चल पाए ऐसे ही अगर आप देखेंगे तो बोनी कपूर और सुनिल दर्शन दोनों ही पूडूसर हैं सुनिल दर्शन ने कमाल कमाल की फिल्म बनाई है तो बोनी कपूर की जो बेटे हैं अरजुन कपूर वो काफी फिल्मों में नजर आ जाते हैं लेकिन वहीं उनके बेटे देखें श शोर शॉर्ट गरिंटी के साथ सक्सेज मिलती है तो फिर यहां पर यह एक्जामपल कुछ और कह रहा है आपकी इसी हरकत की वज़े से पापा सर उठा कर जी नहीं पाए और मैं निकल बड़ा खुद को प्रूफ करने के लिए अम टफ, अम वाइब तो दोनों में फरक क्या है फरक बहुत सिंपल सा है दोनों ही लोगों को नेपूटिजम का या या कहें कि उनके माबाब का अनभव का एक्सपीरियنस का फािड़ा हुआ होगा जो की हर किसी होता है आपके भी पेरिंट्स का फायदा आपको पहुंसता ही होगा कहीं पर भी जाने में कहीं पर भी आने में लेकिन इसके बाद उनको अपनी जर्णी खुद ही तैय करनी होती है जैसे आपको भी 19-20 साल तक अपने मवाब की पहचान की जरूरत होती है लेकिन एक बार आप इस दुनिया दारी में आ गए अपने चौप पर लग गए बिजनस में लग गए तो आप अपनी पहचान बनाते हैं तो इसमें अगर कॉमन फेक्टर देखें तो आउटसाइडर को भी अपनी आइडेंटिटी बनानी होती है पहचान बनानी होती है अगर नेपोडिजम ही सिर्फ गारेंटी होता तो फिर आउटसाइडर को कभी भी काम नहीं मिलता जबकि सच यह है कि आउटसाइडर को काम जादा मिलता है हाँ अगर इंडस्टी के लोग ही इंडस्टी को बहुत सीरियसली नहीं लेंगे अपने क्राफ्ट को अपने करियर को अपनी एक्टिंग स्किल को सीरियसली नहीं लेंगे तो उनको भी नहीं देखा जाएगा कि वो दैचोपडा ही यानि यह चोपडा के खंदान से आते हैं या फिर टीना हुजाएं जो गुविंदा सुपरिस्टार की बेटी हैं या फिर उसके बाद शिव दर्शन है सुली दर्शन जैसे बड़े प्रोडूसर डिरेक्टर उनके बेटे हैं वो भी नहीं चल पाएंगे चाहे कुछ भी हो जाए हां लेकिन अगर टैलेंट होगा तो टाइगर शौप भी चलेंगे भले ही वो जाए कि शाप के बेटे हैं या उनके जैसा कोई आउटसाइडर आता है तो भी अगर वाणने पांड़ने हैं तो चंकी हो जाए इसलिए वीडियो को एंड तक देखीगा इसके बाद बाद आती है वरूंधवन की उद्याय चोपड़ा की वरूंधवन के अगर आप एक्टिंग टैलेंट को देखेंगे डांसिंग स्किल्स को देखेंगे तो उद्याय चोपड़ा के मुकाबले वो काफी अची ह बहतर है उनका जो स्क्रीन प्रिजन्स है वो जाड़ा कॉन्फिडेंस से बढ़ा हुआ है जबकि उदर चुपड़ा एक बगत बड़े प्रड़क्शन हाउस से आते हैं लेकिन उतना लेवल उनका नहीं है इसलिए और बात करें अरजुन कपूर की तो उनको शुरुआत मे बहुत है तो मिल रही थैं अभी मिल रही है कर पाएं तो एक ही बात कॉमन है वह ये कि आपको अपने टैलेंट को प्रूफ करना पड़ेगा आप ए Oooh तो बही पर सकते हैं अब आप यहां बूलेंगे कि उनको सीधे में लीड मिल गया हमको में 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 कुई क्यों गें iy ऐसक अगर मालिजिये टाइगर श्राफ में लीड बनके आए लाउंच हुए तो क्या आपके अंदर काभलियत उत्रे मार्शाल आट की फाइटिंग ट्रेनिंग की काभलियत है क्या जो लुक टाइगर श्राफ का पहली फिल्म में था क्या उस लुक के लेवल पे आपने अपने आप के पास टैलेंट है, आप के पास जोगनें, तो बिलकुल आपको लिए मलेगा। फिर अगर बात करें कि अगर आप के पास अरजुन कपूर जरे कि जो खास तहरे के रोल में चल जाती है कि आप ऐसी personality है, वैसा look है, अगर आपका look है, आप ऐसे maintain है, वैसे guru है, तो आपको भी काम मिलेगा, और उस तरह से वर्ण धवन की तरह अगर आपको dance आता है, आप spontaneous acting करते हैं, comedy अच्छी कर लेते हैं, बच्चे आपको पसंद करते हैं, तो आपको भी काम मिलेगा, इससे नहीं पता, आज आपको पता ही होगा, टाइकर श्राफ की और वर्ण धवन की जो सबसे ज़्यादा fan following है, वो बच्चों में है, छोटे बच्चे उनको बहुत पसंद करते हैं, तो यह जो बच्चे होते हैं, मन के सच्चे होते हैं, इनकी fan following लेना असान नहीं होता है, तो यहाँ पर इंडस्टी में एक ही common बात है, प्रूफ करो, प्रूफ करो, प्रूफ करो, आप चाहिए फिल्मी बैग्राउंड से आएंगे, तो भी प्रूफ करना है, नहीं आएंगे, तो भी प्रूफ करना है, प्रूफ कर दिया, तो जरूर चलेंगे, भले ही फिर आप फिल नॉलेज का, इंडस्टी के बारे में वो आपसे बहतर जानते हैं, नेटवर्किंग का, इंडस्टी की नेटवर्किंग उनके लिए असान है, दोई चीजें इंडस्टी के बारे में नॉलेज और नेटवर्किंग, ये नॉलेज और ये नेटवर्किंग अगर आपको आ जाए तो दोनों समान रूप से समान लेवल पर आ जाएंगे तो कोई फरक नहीं रह जाएगा आपके पास भी उतने ही मौक्वे होंगे तो क्यों ना आज से अभी से अपनी knowledge को बनाए networking कैसे करते हैं कैसे industry को समझते वो सीख जाए आप बनेंगे कि यह कैसे सीखा जा सकता है बहुत असान है knowledge लेना है आपको training लेना है तो इसके जाएंट फर्मस अकैडमी अविलिबल है और जहां तक बात है mindset की तो मैं तो हमेशा कहता हूँ कि मैं सिर्फ acting नहीं सिखाता हूँ बलकि successful actor का mindset बनाता हूँ मैं साफ कहता हूँ कि हम यहाँ पर सिर्फ acting skill नहीं सीखेंगे बलकि successful actor कैसे बनते हैं वो जानेंगे और वो सीखेंगे और इसी वज़े से आज जाएंट फर्मस अकैडमी के बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सारी चीज़ों में serial, web series, ad films में बहुत मज़े लेके काम करें क्योंकि उनके पास आप knowledge भी है और networking कैसे करना है ये भी उनको पता है तो अगली बाद जो आपके मन में खयार आए नेपोडिजम को लेकर या फिर कोई आपके मन में एक खयार डाले तो इस वीडियो को जरूर याद कीजेगा उन सभी के साथ शेयर कीजी इस वीडियो को जो नेपोडिजम ते डरते हैं बचते हैं क्योंकि डरने बचने से हमारी समस्या का समधान हल नहीं मिलेगा समस्या का समधान है knowledge और networking में और ये दोनों आप सीख सकते हैं जो आप समस अकाडमी से अगरे वीडियो मैं फ़र से महलूँगा तो तक के लिए देखते रहें सीखते रहें चमे रहें All the very best अक्टर बनने का सबसे आसान तरीका एवोर्ड विनिंग एक्टिंग गुरू विरेंदर राठोर का best seller acting method switch on switch off acting method है इस course से सीख कर आप भी कुछ ही दिनों में एक बहतरीन actor बन सकते हैं जिसे साबित करते हैं इसके amazing amazon और google के ratings and reviews switch on switch off acting method अभी तक का सबसे सरल और प्रभावी method है जो आपके समय और महंगी फीस दोनों को बचाता है switch on switch off acting method course book आपको amazon flipkart joint films website पर available है